देखिए बच्चों, यूनिट नंबर 14 जैव अणु समाप्त हो गई थी और आज हम इसके अभ्यास प्रश्नों के ऊपर चर्चा करेंगे। तो देखिए बच्चों, ध्यान दीजिएगा, प्रश्न नंबर एक, मोनोसेकेराइड क्या होते हैं? देखिए बच्चों, प्रश्न नंबर एक है मोनोसेकेराइड क्या होते हैं। तो देखिए बच्चों, हम लोग सब पढ़ के भी आए हुए हैं कि वे कार्बोहाइड्रेट जिनको पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन के और अधिक सरल रूपों में नहीं तोड़ा जा सकता, उन्हें हम क्या बोलते हैं? मोनोसेकेराइड। तो देखिए आंसर देखिए, वे कार्बोहाइड्रेट जिनको पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा कीटोन के और अधिक सरल यौगिकों में जल अपघटित नहीं कर सकते, उन्हें मोनोसेकेराइड कहते हैं। आया समझ में आपको भाई क्या होता है? ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिनको पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा कीटोन के और अधिक सरल यौगिकों में जल अपघटित नहीं किया जा सकता, मोनोसेकेराइड कहलाते हैं। और देखिए लगभग 20 मोनोसेकेराइड प्रकृति में ज्ञात है। ठीक है, तो आप इस तरीके से इसका आंसर लिख के आएंगे, साथ में आप उदाहरण भी देके आएंगे मोनोसेकेराइड के। तो देखिए ध्यान दीजिए, जैसे ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, राइबोस है आदि। तो ये किसके उदाहरण हो गए हमारे मोनोसेकेराइड के। क्लियर है? चलिए आगे देखिए, अब प्रश्न नंबर दो देखिए, अपचायी शर्करा क्या होती है? देखिए बच्चों, ये भी हम बहुत अच्छे से पढ़ के आए हुए हैं कि अपचायी शर्करा क्या होती है। तो देखिए ध्यान दीजिएगा, वे शर्करा, या हम कह सकते हैं कि वे कार्बोहाइड्रेट जो कि टोलेन अभिकर्मक या फेलिंग विलयन को अपचयित कर देते हैं, उन्हें अपचायी शर्करा कहते हैं। और देखिए क्या होता है, ऐसी शर्करा में जो कार्बोनिल समूह है, यानी जो एल्डिहाइड समूह या जो कीटोनिक समूह होता है, वो मुक्त अवस्था में होता है। ठीक है, तो देखिए ध्यान दीजिएगा, वे कार्बोहाइड्रेट जो टोलेन अभिकर्मक या फेलिंग विलयन को अपचयित करते हैं, उन्हें अपचायी शर्करा कहते हैं। और देखिए इनमें स्वतंत्र एल्डिहाइड या कीटोन समूह होता है। ठीक है, तो देखिए इस तरीके से आप अपचायी शर्करा के बारे में लिख के आएंगे और ये बता के आएंगे कि इनमें क्या होता है, स्वतंत्र एल्डिहाइड या कीटोनिक समूह पाया जाता है। ठीक है, आगे देखिए, जैसे ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, माल्टोस है तथा लैक्टोस है। तो इस तरीके से आप अपचायी शर्करा के उदाहरण भी लिख के आएंगे। चलिए बच्चों, चलिए आगे देखिए। अब देखिए प्रश्न नंबर तीन, पौधों में कार्बोहाइड्रेटों के दो मुख्य कार्यों को लिखिए। देखिए जो ध्यान दीजिएगा भाई, पौधों में कार्बोहाइड्रेटों के दो मुख्य कार्यों के बारे में हमें लिखना है। तो देखिए आंसर क्या होगा, देखिए पौधों में कार्बोहाइड्रेटों के दो मुख्य कार्य निम्नलिखित है। तो देखिए पहला कार्य देखिए, कार्बोहाइड्रेट वनस्पतियों में स्टार्च के रूप में पाए जाते हैं। तो देखिए बच्चों पहला कार्य क्या हो गया कि भाई जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं ना, वो वनस्पतियों में किस रूप में पाए जाते हैं, स्टार्च के रूप में पाए जाते हैं। दूसरा देखिए, पौधों की कोशिका भित्ति सेल्यूलोज से बनी होती है, जो कि एक कार्बोहाइड्रेट है। और देखिए दूसरा कार्य क्या है भाई, पौधों की जो कोशिका भित्ति होती है तो कोशिका भित्ति का एक अवयव सेल्यूलोज भी होता है। यानी कहने का मतलब है कि जो पौधों की कोशिका भित्ति है वो सेल्यूलोज की बनी होती है और सेल्यूलोज क्या होता है, एक कार्बोहाइड्रेट होता है। ठीक है, तो इस तरीके से देखिए आप ये दोनों मुख्य कार्य लिख के आएंगे। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखिए प्रश्न नंबर चार देखिए, निम्नलिखित को मोनोसैकेराइड तथा डाइसैकेराइड में वर्गीकृत कीजिए। तो देखिए बच्चों, हमें कुछ यहाँ पे शर्करा दी हुई है, या कहने का मतलब है कि कुछ कार्बोहाइड्रेट दिए हुए हैं और हमें ये बताना है कि ये मोनोसैकेराइड है या डाइसैकेराइड। तो देखिए हमें दिया हुआ है ribose, two deoxyribose, maltose, galactose, fructose तथा लैक्टोस। तो देखिए बच्चों ध्यान दीजिए, अगर आप मोनोसैकेराइड की बात करें तो यहाँ पे देखिए राइबोस मोनोसैकेराइड है। देखिए बच्चों समझने की कोशिश करिए पहले, भाई अगर मोनोसैकेराइड की हम लोग बात करें तो राइबोस मोनोसैकेराइड है, टू डीऑक्सीराइबोस भी क्या है, मोनोसैकेराइड है। और साथ ही साथ में देखिए गैलेक्टोस, देखिए बच्चों गैलेक्टोस और फ्रक्टोस ये क्या है, ये सब है हमारे मोनोसैकेराइड। देखिए बच्चों वापस ध्यान दीजिए, राइबोस है, टू डीऑक्सीराइबोस है, गैलेक्टोस है या फ्रक्टोस है, ये तो क्या हो गए, मोनोसैकेराइड हो गए। ठीक है, अब बात करते हैं कि डाइसैकेराइड कौन है। तो देखिए बच्चों डाइसैकेराइड यहाँ पे दो ही है, माल्टोस, देखिए बच्चों माल्टोस और लैक्टोस। भाई हम लोग पढ़ के आए हुए हैं ना कि माल्टोस का निर्माण किससे होता है, जब दो ग्लूकोज की इकाइयां आपस में जुड़ती है तो उसमें से जल का अणु बाहर निकल जाता है और ग्लाइकोसाइडी बंध के द्वारा वो दोनों इकाइयां जुड़कर माल्टोस का निर्माण करती है। ठीक है, इसी तरीके से देखिए लैक्टोज का निर्माण किससे होता है, लैक्टोज का निर्माण होता है ग्लूकोज और गैलेक्टोज से। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि माल्टोस और लैक्टोज यहाँ पे क्या हो गए, डाइसैकेराइड हो गए। ठीक है, तो देखिए आंसर देखिए इसका मोनोसैकेराइड। तो देखिए बच्चों मोनोसैकेराइड क्या क्या है, राइबोस है, राइबोस, टू डीऑक्सीराइबोस, देखिए टू डीऑक्सीराइबोस, गैलेक्टोस, देखिए गैलेक्टोस और फ्रक्टोस। तो ये तो हो गए मोनोसैकेराइड। अब बात करते हैं डाइसैकेराइड की, तो डाइसैकेराइड है माल्टोस तथा लैक्टोस। क्लियर है, आया समझ में आपको ये? चलिए आगे देखिए प्रश्न नंबर पांच देखिए, ग्लाइकोसाइडी बंध से आप क्या समझते हैं। देखिए बच्चों प्रश्न नंबर पांच है कि ग्लाइकोसाइडी बंध से आप क्या समझते हैं। तो देखिए बच्चों हम लोग ये पढ़ के आए हुए हैं, भाई होता क्या है, जब दो मोनोसैकेराइड इकाइयां आपस में जुड़ती है तो उनमें से जल का अणु बाहर निकल जाता है और वो दोनों मोनोसैकेराइड इकाइयां आपस में ईथर बंध के द्वारा जुड़ी रहती है और इसे ही कहा जाता है ग्लाइकोसाइडी बंध। तो देखिए किस तरीके से आप परीक्षा में आंसर लिख के आएंगे। तो देखिए आंसर देखिए इसका, ओलिगोसैकेराइडों तथा पॉलीसैकेराइडों में दो मोनोसैकेराइड इकाई, देखिए ध्यान दीजिएगा भाई, ओलिगोसैकेराइडों तथा पॉलीसैकेराइडों में दो मोनोसैकेराइड इकाई ऑक्साइड या ईथर बंध द्वारा जुड़ी होती है, जो कि जल के एक अणु के निष्कासन से बनता है। तो आया समझ में आपको भाई, जो यहाँ पे ऑक्साइड या ईथर बंध बनता है ना, वो कब बनता है? जब जल के एक अणु का वहां पे क्या हो जाता है, निष्कासन हो जाता है। और देखिए इसे ग्लाइकोसाइडी बंध कहते हैं। इसी बंध को क्या कहा जाता है, ग्लाइकोसाइडी बंध। इस प्रकार दो मोनोसैकेराइडों के मध्य ऑक्सीजन परमाणु से बने बंध को ग्लाइकोसाइडी बंध कहते हैं। तो समझ में आया आप लोगों को भाई होता क्या है, दो मोनोसैकेराइड इकाइयां जो आपस में जुड़ती है ना, वो या तो ऑक्साइड या ईथर बंध के द्वारा जुड़ती है और इस बंध को ही कहा जाता है ग्लाइकोसाइडी बंध। ठीक है, चलिए आगे देखिए प्रश्न नंबर छह देखिए, ग्लाइकोजन क्या होता है तथा यह स्टार्च से किस प्रकार भिन्न है। तो देखिए बच्चों ध्यान दीजिएगा भाई, प्रश्न ये पूछ रहा है कि ग्लाइकोजन क्या होता है। भाई ग्लाइकोजन के बारे में पूछा जा रहा है और फिर ये पूछा जा रहा है कि ग्लाइकोजन स्टार्च से किस तरीके से भिन्न होता है। तो देखिए बच्चों ध्यान दीजिएगा, देखिए प्राणियों के शरीर में कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित रहता है। तो देखिए होता क्या है भाई, जो प्राणी होते हैं तो प्राणियों के शरीर में जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो किस रूप में संग्रहित रहता है, ग्लाइकोजन के रूप में। इसकी संरचना एमिलोपेक्टिन के समान होती है। तो देखिए बच्चों इसकी संरचना कैसी होती है, एमिलोपेक्टिन के समान। भाई हम लोगों ने पढ़ा है ना भाई, जो स्टार्च होते हैं, स्टार्च में दो अवयव पाए जाते हैं, एक तो एमिलोस और दूसरा है एमिलोपेक्टिन। तो देखिए बच्चों ध्यान दीजिएगा, जो ग्लाइकोजन होता है ना, तो ग्लाइकोजन की संरचना एमिलोपेक्टिन के समान होती है, अतः इसे प्राणी स्टार्च भी कहते हैं। तो देखिए ध्यान दीजिएगा, ग्लाइकोजन को और क्या कहा जाता है, प्राणी स्टार्च। लेकिन यह एमिलोपेक्टिन से अधिक शाखित होता है। तो देखिए संरचना तो इसकी एमिलोपेक्टिन के समान होती है, भाई ग्लाइकोजन की जो संरचना होती है वो एमिलोपेक्टिन के समान ही होती है, लेकिन एमिलोपेक्टिन से अधिक शाखित होता है। ये कहने का मतलब है ग्लाइकोजन एमिलोपेक्टिन से अधिक शाखित होता है। और देखिए यह यकृत, मांसपेशियों तथा मस्तिष्क में उपस्थित होता है। और कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, यकृत में, मांसपेशियों में और मस्तिष्क में। ठीक है, चलिए आगे देखिए जब शरीर को ग्लूकोज की आवश्यकता होती है, एंजाइम ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में तोड़ देते हैं। तो देखिए बच्चों ध्यान दीजिएगा भाई, जब हमारे शरीर को ग्लूकोज की आवश्यकता होती है तो एंजाइम क्या करते हैं, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में तोड़ देते हैं। ठीक है, आगे देखिए, ग्लाइकोजन ईस्ट तथा कवक में भी मिलता है। ठीक है, तो देखिए बच्चों ये तो बात हो गई ग्लाइकोजन की। अब हम स्टार्च के बारे में बताएंगे। जबकि स्टार्च के दो घटक होते हैं। देखिए बच्चों हमें पता है स्टार्च के दो घटक होते हैं, पहला है एमिलोस तथा दूसरा क्या है, एमिलोपैक्टिन। तो देखिए amylose alpha D plus glucose का रेखीय बहुलक है, जबकि एमिलोपैक्टिन अल्फा डी ग्लूकोज का शाखित बहुलक है। तो देखिए बच्चों ध्यान दीजिएगा भाई, एमिलोस और एमिलोपैक्टिन अगर दोनों की बात की जाए तो दोनों ही अल्फा डी ग्लूकोज के बहुलक होते हैं। लेकिन देखिए होता क्या है कि जो एमिलोस होता है, एमिलोस एक रेखीय बहुलक होता है। देखिए बच्चों एमिलोस क्या होता है, रेखीय बहुलक होता है। कहने का मतलब है इसमें ग्लूकोज की इकाइयाँ आपस में रेखीय रूप में जुड़ी रहती है। जबकि एमिलोपैक्टिन की अगर हम लोग बात करें तो एमिलोपैक्टिन में क्या होता है, डी ग्लूकोज की जो इकाइयाँ होती है वो आपस में रेखीय रूप से भी जुड़ी रहती है, साथ ही साथ वहाँ पे शाखाएं भी पाई जाती है। यानी कहने का मतलब है कि एमिलोस रेखीय बहुलक होता है और एमिलोपैक्टिन शाखित बहुलक होता है, इसमें शाखन पाया जाता है। क्लियर है। एमिलोस जल में घुलनशील अवयव होता है, जबकि एमिलोपैक्टिन जल में अविलेय अवयव होता है। और देखिए बच्चों जो एमिलोस है यानी स्टार्च का जो एमिलोस अवयव होता है वो जल में घुलनशील अवयव होता है, जबकि एमिलोपैक्टिन कैसा होता है, जल में अविलेय होता है। तो इस तरीके से हम ग्लाइकोजन के बारे में और स्टार्च के बारे में लिख के आएंगे। ठीक है, चलिए आगे देखिए। अब देखिए प्रश्न नंबर सात देखिए, अ सुक्रोज तथा ब दिया हुआ है लैक्टोज। तो देखिए सुक्रोज तथा लैक्टोज के जल अपघटन से कौन से उत्पाद प्राप्त होते हैं। तो देखिए बच्चों हम लोग सुक्रोज के बारे में और लैक्टोज के बारे में दोनों के बारे में पढ़ के आए हुए हैं। भाई जब सुक्रोज का जल अपघटन किया जाता है तो हमें ग्लूकोज और फ्रक्टोज प्राप्त होता है। अरे भाई जब सुक्रोज का जल अपघटन करते हैं ना तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज यानी ये दो मोनोसैकेराइड इकाइयां प्राप्त होती है। जबकि लैक्टोज की हम लोग बात करें तो लैक्टोज के जल अपघटन से हमें ग्लूकोज और गैलेक्टोज ये दोनों मोनोसैकेराइड इकाइयां मिलती है। तो देखिए आंसर देखिए, अ पहला देखिए सुक्रोज के जल अपघटन से अल्फा डी ग्लूकोज तथा बीटा डी फ्रक्टोज बनते हैं। तो देखिए तो ध्यान दीजिएगा क्या क्या बने, अल्फा डी ग्लूकोज बना और बीटा डी फ्रक्टोज बना। तो देखिए इस तरीके से आप इस अभिक्रिया को लिख के आएंगे।
भैया आप अभिक्रिया लिख के बता के आएंगे कि किस तरीके से सुक्रोज का जल अपघटन होता है। तो देखिए बच्चों, ये हो गया सुक्रोज, सुक्रोज का जल अपघटन कर रहे हैं हम लोग, तो एक तो बन गया डी प्लस ग्लूकोज और एक बन गया डी माइनस फ्रक्टोज, यानी कहने का मतलब है ग्लूकोज और फ्रक्टोज का निर्माण होता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। अब ब देखिए, लैक्टोज के जल अपघटन से बीटा डी ग्लूकोज तथा बीटा डी गैलेक्टोज प्राप्त होते हैं। तो देखिए बच्चों, अब बात कर रहे हैं हम लैक्टोज के बारे में। तो लैक्टोज के जल अपघटन से क्या प्राप्त होगा? बीटा डी ग्लूकोज और बीटा डी गैलेक्टोज। तो देखिए इस तरीके से आप इस अभिक्रिया को लिख के आएंगे। ये क्या हो गया? ये लैक्टोज हो गया। लैक्टोज का या तो अम्ल की उपस्थिति में या लैक्टेस एंजाइम की उपस्थिति में हम जल अपघटन कर रहे हैं। एक तो हमें क्या प्राप्त होगा? डी प्लस ग्लूकोज। भाई क्या बनेगा? डी प्लस ग्लूकोज बनेगा और साथ में डी माइनस गैलेक्टोज बनेगा। ठीक है, तो आया समझ में आपको भाई लैक्टोज का निर्माण किस किस से होता है? ग्लूकोज और गैलेक्टोज के मिलने से होता है। ठीक है, चलिए देखिए बच्चों आगे। अब देखिए प्रश्न नंबर आठ, स्टार्च तथा सेल्यूलोज में मुख्य संरचनात्मक अंतर क्या है? तो देखिए बच्चों, अब हम लोगों को स्टार्च और सेल्यूलोज दोनों में मुख्य संरचनात्मक अंतर के बारे में बताना है, यानी संरचनात्मक रूप से इनमें क्या अंतर होता है। तो देखिए समझिएगा, देखिए आंसर, स्टार्च अल्फा ग्लूकोज का बहुलक है तथा इसमें दो घटक एमिलोस तथा एमिलोपेक्टिन होते हैं। तो देखिए बच्चों, स्टार्च क्या होता है? स्टार्च अल्फा ग्लूकोज का बहुलक होता है और इसमें दो घटक होते हैं, एमिलोस और एमिलोपेक्टिन। हम लोग पढ़ के आए हुए हैं। एमिलोस 200 से 1000, देखिए ध्यान दीजिएगा भाई, एमिलोस 200 से 1000 अल्फा डी प्लस ग्लूकोज इकाइयों की अशाखित श्रृंखला होती है। हमने पढ़ा है ना, यानी जो एमिलोस है वो रेखीय बहुलक होता है, या हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि यह अशाखित श्रृंखला होती है। और देखिए इसमें 200 से लेके 1000 तक अल्फा डी प्लस ग्लूकोज की इकाई होती है। ठीक है, जो कि देखिए ध्यान दीजिएगा, जो कि कार्बन एक और कार्बन चार, यानी एक ग्लूकोज का तो कार्बन नंबर एक और दूसरे ग्लूकोज के कार्बन नंबर चार, ठीक है, इनके मध्य ग्लाइकोसाइडी बंध द्वारा जुड़ी होती है। ठीक है, तो इस तरीके से आप लिख के आएंगे। आगे देखिए, एमिलोपेक्टिन अल्फा डी ग्लूकोज इकाइयों से बनी शाखित श्रृंखला होती है। और देखिए बच्चों ध्यान दीजिएगा भाई, एमिलोपेक्टिन जो है वो अल्फा डी ग्लूकोज इकाइयों से बनी हुई शाखित श्रृंखला होती है, इसमें शाखन पाया जाता है।
जिसमें कार्बन एक और कार्बन चार, यानी एक ग्लूकोज इकाई का कार्बन नंबर एक और दूसरी ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर चार, यानी इनके मध्य में ग्लाइकोसाइडी बंध होते हैं तथा शाखन कार्बन एक और कार्बन सिक्स, यानी शाखन किस किस के बीच में होता है? एक ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर एक और दूसरी ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर सिक्स के मध्य, ठीक है, के मध्य ग्लाइकोसाइडी बंध द्वारा होता है। जबकि सेल्यूलोज, देखिए बच्चों ध्यान दीजिएगा, जबकि सेल्यूलोज क्या होता है? सेल्यूलोज बीटा डी ग्लूकोज से बना रेखीय श्रृंखला युक्त पॉलीसेकेराइड है। तो देखिए सेल्यूलोज किससे बनता है? बीटा डी ग्लूकोज से बना हुआ रेखीय श्रृंखला युक्त बहुलक होता है या पॉलीसेकेराइड होता है, जिसमें एक ग्लूकोज इकाई के कार्बन एक तथा दूसरी ग्लूकोज इकाई के कार्बन चार के मध्य ग्लाइकोसाइडी बंध बनता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप स्टार्च के बारे में और सेलुलोज के बारे में लिख के आएंगे कि इनमें संरचनात्मक अंतर क्या होता है। और देखिए बच्चों साथ में संरचना बना के भी समझाएंगे। तो देखिए बच्चों एमिलोज की संरचना बना के आएंगे। और देखिए बच्चों ये एमिलोज की संरचना मैंने आपको समझाई हुई है। भाई एमिलोज की संरचना मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाई हुई है। भाई इसमें होता क्या है, ग्लूकोज के एक अणु और ये ग्लूकोज के दूसरे अणु, तो इनके बीच में देखिए अल्फा बंधन यानी ग्लाइकोसाइडी बंध का निर्माण होता है। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस ग्लूकोज अणु के कार्बन नंबर एक और इस ग्लूकोज अणु के कार्बन नंबर चार के मध्य देखिए ये क्या बन गया है, ये ग्लाइकोसाइडी बंध बन गया है। ठीक है, इसी तरीके से देखिए दूसरी ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर एक और तीसरी ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर चार के बीच में भी ये क्या बन गया है, ग्लाइकोसाइडी बंध बन गया है। और देखिए इसे अल्फा बंधन भी कहते हैं। और ये हमारी एमिलोज की क्या हो गई, संरचना। तो देखिए बच्चों इस तरीके से आप एमिलोज की संरचना बना के इसे समझा के आएंगे कि किस तरीके से ग्लूकोज इकाइयां आपस में जुड़ती है और एक रेखीय बहुलक का निर्माण करती है। ठीक है, आगे देखिए इसी प्रकार से देखिए ये क्या है, एमिलोपैक्टिन। तो इसी प्रकार से एमिलोपैक्टिन की संरचना भी बना के समझा के आएंगे। देखिए एमिलोपैक्टिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उसमें ग्लूकोज की इस इकाई और इस इकाई के बीच में अगर आप देखेंगे तो इसके कार्बन नंबर एक और इसके कार्बन नंबर चार के बीच में ये क्या है, ग्लाइकोसाइडी बंध, यानी एक ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर एक और दूसरी ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर चार के बीच में क्या है भाई, ग्लाइकोसाइडिक बंध है। इसी तरीके से देखिए अगर आप यहाँ पे देखेंगे ग्लूकोज की दूसरी इकाई और तीसरी इकाई, इनके बीच में भी देखिए ये क्या बन गया, ग्लाइकोसाइडिक बंध बन गया, बन गया। इसे कहते हैं अल्फा बंधन। ठीक है, और इस तरीके से तो रेखीय बहुलक का निर्माण होता है। लेकिन हम लोगों ने पढ़ा है कि एमिलोपैक्टिन में क्या पाई जाती है, शाखाएं पाई जाती है। तो देखिए इसमें होता क्या है, जो इसकी अलग-अलग ग्लूकोज की इकाइयां होती है उनके बीच में शाखाएं पाई जाती है, शाखन पाया जाता है। तो देखिए बच्चों ग्लूकोज की इस इकाई और इस इकाई के बीच में किस तरीके से शाकन होगा? भाई ग्लूकोज की इस इकाई के कार्बन नंबर एक और ग्लूकोज की इस इकाई के कार्बन नंबर छह, देखिए ये कार्बन नंबर छह है, देखिए तो ध्यान से देखिएगा। देखिए इस ग्लूकोज इकाई की अगर हम लोग बात करें, इस ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर एक और इस ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर सिक्स के बीच में देखिए ये ग्लाइकोसाइडिक बंध बन गया, बन गया ना। और इस तरीके से क्या हो गया, शाखन हो गया, यानी कार्बन सिक्स पे शाखा का निर्माण हो गया। तो देखा आपने भाई जो हमारा एमिलोपेक्टिन होता है उसमें शाखन भी पाया जाता है। तो संरचना बना के इसको समझा के आएंगे। और साथ में देखिए ये हो गई हमारी सेलुलोज की संरचना, ये हमारी किसकी संरचना हो गई, सेलुलोज की। तो आप बता के आएंगे कि सेलुलोज में भी किस प्रकार से ग्लाइकोसाइडिक बंध का निर्माण होता है। आप ध्यान से देखेंगे, देखिए बच्चों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए इस ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर चार, ये कार्बन नंबर चार और इस ग्लूकोज इकाई के कार्बन नंबर एक के बीच में क्या बना हुआ है, ये ग्लाइकोसाइडिक बंध बना हुआ है। ठीक है, तो आया समझ में। इस तरीके से आप इस संरचनात्मक अंतर को लिख के आएंगे और संरचना भी बना के आएंगे। चलें अगले प्रश्न की ओर। चलिए अब देखिए प्रश्न नंबर नौ, क्या होता है जब डी ग्लूकोज की अभिक्रिया निम्नलिखित अभिकर्मकों से करते हैं। तो देखिए ध्यान दीजिएगा, हमें ये बताना है कि जब डी ग्लूकोज की अभिक्रिया इन निम्न अभिकर्मकों से, ये कुछ अभिकर्मक दिए हुए हैं, उनसे जब अभिक्रिया करवाई जाती है तो क्या बनता है। तो देखिए बच्चों, पहला है एच आई यानी हाइड्रोजन आयोडाइड के साथ अभिक्रिया बतानी है, दूसरा देखिए ब्रोमीन जल के साथ में, और तीसरा एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक अम्ल के साथ में। और देखिए ये तीनों प्रकार की अभिक्रियाएं हम पढ़ के आए हुए हैं। तो देखिए हम परीक्षा में कैसे लिखेंगे, देखिए परीक्षा में कैसे लिखेंगे। पहला देखिए एच आई से अभिक्रिया, डी ग्लूकोज को एच आई के साथ लंबे समय तक गर्म करने पर यह अपचयित होकर एन हेक्सेन देता है। हम लोग पढ़ के आए ना ये, भाई क्या देता है, एन हेक्सेन देता है। इससे सिद्ध होता है कि इसमें सभी छह कार्बन परमाणु एक सीधी श्रृंखला में होते हैं। ठीक है, और इस तरीके से आप ये अभिक्रिया लिख के आएंगे, आप इस अभिक्रिया को लिख के बता के आएंगे कि भाई ये क्या है, ये ग्लूकोज है। ठीक है, और ग्लूकोज को हम गर्म कर रहे हैं एच आई के साथ लंबे समय तक, तो हमें क्या प्राप्त होगा, हमें ये एन हेक्सेन, ये एन हेक्सेन प्राप्त होगा। और एन हेक्सेन का बनना क्या प्रदर्शित करता है, एन हेक्सेन का बनना ये प्रदर्शित करता है कि इसमें सभी छह कार्बन परमाणु एक सीधी श्रृंखला में व्यवस्थित होते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप लिख के आएंगे, अभिक्रिया को बताकर आएंगे। चलें आगे, चलिए अब दूसरा देखिए, ब्रोमीन जल से अभिक्रिया। तो देखिए बच्चों, ग्लूकोज ब्रोमीन जल द्वारा ऑक्सीकृत होकर ग्लूकोनिक अम्ल बनाता है। और देखिए इससे सिद्ध होता है कि ग्लूकोज का कार्बोनिल समूह एल्डिहाइड समूह के रूप में होता है। तो क्या होता है भाई, जब ग्लूकोज ब्रोमीन जल द्वारा ऑक्सीकृत होता है तो ग्लूकोनिक अम्ल का निर्माण होता है। तो देखिए बच्चों अभिक्रिया देखिए, ये अभिक्रिया आप लिख के आएंगे। देखिए ये क्या है, ग्लूकोज है, और ग्लूकोज को क्या कर रहे हैं, ब्रोमीन जल के साथ इसकी अभिक्रिया करवा रहे हैं, इसका ऑक्सीकरण होगा और ये जो एल्डिहाइडिक समूह है ये कार्बोक्सिलिक अम्ल समूह में बदल जाएगा और किसका निर्माण होगा, ग्लूकोनिक अम्ल का। तो इस तरीके से आप लिख के आएंगे, अभिक्रिया भी बनाकर आएंगे। चले आगे, चलिए अब देखिए तीसरा देखिए HNO3 से अभिक्रिया यानी नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करवाने पर क्या होता है। तो देखिए ग्लूकोज का नाइट्रिक अम्ल द्वारा ऑक्सीकरण कराने पर एक डाइकार्बोक्सिलिक अम्ल सैकेरिक अम्ल बनता है। तो देखिए बच्चों, जब ग्लूकोज का नाइट्रिक अम्ल के द्वारा ऑक्सीकरण कराया जाता है तो डाइकार्बोक्सिलिक अम्ल सैकेरिक अम्ल बनता है। इससे ग्लूकोज में प्राथमिक अल्कोहलिक समूह की उपस्थिति की पुष्टि होती है। तो देखिए यहाँ पे भी आप अभिक्रिया बना के आएंगे, इस रिएक्शन को बना के आएंगे आप। भाई ये क्या है, ग्लूकोज है, ग्लूकोज है, ग्लूकोज का ऑक्सीकरण करवा रहे हैं हम नाइट्रिक अम्ल के द्वारा और देखिए क्या प्राप्त हो गया हमें, सैकेरिक अम्ल प्राप्त हो गया। ठीक है, तो आया समझ में आपको ये प्रश्न। चलिए आगे देखिए। अब देखिए प्रश्न नंबर 10, ग्लूकोज की उन अभिक्रियाओं का वर्णन कीजिए जो इसकी विवृत श्रृंखला यानी खुली श्रृंखला संरचना के द्वारा नहीं समझाई जा सकती। तो देखिए बच्चों, हमें ग्लूकोज की उन अभिक्रियाओं के बारे में बताना है जिन्हें इसकी विवृत श्रृंखला संरचना के द्वारा हम नहीं समझा सकते। तो देखिए आंसर देखिए, ग्लूकोज की निम्नलिखित अभिक्रियाएं इसकी विवृत श्रृंखला संरचना द्वारा नहीं समझाई जा सकती। तो देखिए पहला देखिए, एल्डिहाइड समूह उपस्थित होते हुए भी ग्लूकोज शिफ परीक्षण नहीं देता है। ठीक है, दूसरा देखिए, यह NaHSO3 के साथ हाइड्रोजन सल्फाइड योगज उत्पाद नहीं बनाता है। तीसरा देखिए, ग्लूकोज पेंटाएसिटेट एवं हाइड्रोक्सिल एमीन से क्रिया नहीं करता, जो मुक्त CHO समूह यानी एल्डिहाइडिक समूह की अनुपस्थिति को इंगित करता है। और अगला देखिए, चौथा देखिए, ग्लूकोज दो भिन्न क्रिस्टलीय रूपों में पाया जाता है जिन्हें अल्फा तथा बीटा ग्लूकोज कहते हैं। इनके गलनांक भिन्न भिन्न होते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हम इस प्रश्न का आंसर लिख के आएंगे। चलिए आगे प्रश्न नंबर 11 देखिए, आवश्यक तथा अनावश्यक एमिनो अम्ल क्या होते हैं, प्रत्येक प्रकार के दो उदाहरण दीजिए। देखिए तो ध्यान दीजिए, वे एमिनो अम्ल जो हमारे शरीर में संश्लेषित हो जाते हैं उन्हें अनावश्यक एमिनो अम्ल कहते हैं। देखिए बच्चों, हम इनके बारे में भी पढ़ के आए हुए हैं, तो अब आंसर किस तरीके से लिखेंगे भाई, वे एमिनो अम्ल जो कि हमारे शरीर में संश्लेषित हो जाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, अनावश्यक एमिनो अम्ल कहा जाता है। और देखिए आप इसके उदाहरण लिख के आएंगे, जैसे ग्लाइसिन तथा एलानिन। ठीक है, ये दोनों उदाहरण आप लिख के आएंगे। आगे देखिए, वे एमिनो अम्ल जो हमारे शरीर में संश्लेषित नहीं होते तथा जिनको भोजन में लेना आवश्यक होता है उन्हें आवश्यक एमिनो अम्ल कहते हैं। तो देखिए भाई, हमारे आवश्यक एमिनो अम्ल क्या होते हैं, ऐसे एमिनो अम्ल होते हैं जो हमारे शरीर में संश्लेषित नहीं होते हैं और उन्हें किस रूप में लिया जाता है, भोजन में उनको हमें लिया जाता है, यानी आहार के रूप में या हमारे भोजन के रूप में उनको लिया जाता है। और आगे देखिए, जैसे देखिए वैलीन तथा ल्यूसीन, आवश्यक एमिनो अम्लों की संख्या 10 होती है। तो देखिए बच्चों, इस तरीके से आप इसका आंसर लिख के आएंगे और उदाहरण भी बता के आएंगे। कोई भी दो उदाहरण आप बता के आएंगे कि आवश्यक एमिनो अम्ल कौन-कौन से होते हैं, और साथ में ये भी बताएंगे कि आवश्यक एमिनो अम्लों की संख्या कितनी होती है, ओनली 10 होती है। ठीक है, चलिए आगे प्रश्न नंबर 12 देखिए, प्रोटीन के संदर्भ में निम्नलिखित को परिभाषित कीजिए। तो देखिए बच्चों, प्रोटीन के संदर्भ में हमें निम्नलिखित पॉइंटों को, ये कुछ पॉइंट दिए हुए हैं, उनको हमें परिभाषित करना है। तो देखिए पहला देखिए पेप्टाइड बंध, भाई पेप्टाइड बंध क्या होता है इसके बारे में बताना है। दूसरा देखिए प्राथमिक संरचना के बारे में बताना है, और तीसरा हमें बताना है विकृतीकरण क्या होता है। देखिए ध्यान दीजिए, पहला देखिए पेप्टाइड बंध, वह बंध जिसके द्वारा विभिन्न अल्फा एमिनो अम्ल आपस में जुड़कर प्रोटीन बनाते हैं उसे पेप्टाइड बंध कहते हैं। ठीक है, पेप्टाइड बंध को CONH, ठीक है, इस तरीके से दर्शाते हैं, जो कि अल्फा एमिनो अम्ल के एक अणु के कार्बोक्सिलिक समूह तथा दूसरे अणु के एमिनो समूह से जल के निकलने से बनता है। तो देखिए बच्चों, हम लोग पढ़ के भी आए हुए हैं भाई, जो एमिनो अम्ल होते हैं वो आपस में पेप्टाइड बंध के द्वारा जुड़े रहते हैं और प्रोटीन का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि भाई जो पेप्टाइड बंध बनता है, देखिए ये जो पेप्टाइड बंध बनता है ये किस किस के बीच में बनता है, एक अल्फा एमिनो अम्ल के तो कार्बोक्सिलिक समूह और दूसरे अल्फा एमिनो अम्ल के एमिनो समूह के मध्य ये बंध बनता है। और जब बनता है जब इसमें से जल का निष्कासन हो जाता है, यानी इन दोनों के मध्य से जल का निष्कासन होता है और उसके द्वारा पेप्टाइड बंध का निर्माण होता है। तो आप इस तरीके से इसको लिख के आएंगे। चलिए आगे देखिए, दूसरा देखिए प्रोटीन की प्राथमिक संरचना। तो देखिए बच्चों, प्रोटीनों में एक या अधिक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं उपस्थित होती है। देखिए ध्यान दीजिएगा भाई, प्रोटीनों में क्या होता है, एक या एक से अधिक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं होती है। किसी प्रोटीन के प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड में एमिनो अम्ल एक विशिष्ट तथा निश्चित क्रम में जुड़े होते हैं। तो देखिए बच्चों, होता क्या है कि किसी प्रोटीन के अगर पॉलीपेप्टाइड की बात करें तो प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड में क्या होता है, एमिनो अम्लों का एक विशिष्ट क्रम होता है, यानी एक विशिष्ट और निश्चित क्रम होता है। एमिनो अम्लों के इस विशिष्ट क्रम को ही प्रोटीनों की प्राथमिक संरचना कहते हैं। प्राथमिक संरचना में किसी भी प्रकार का परिवर्तन होने पर, देखिए जो ध्यान दीजिएगा भाई, प्राथमिक संरचना में किसी भी प्रकार का परिवर्तन होने पर अर्थात एमिनो अम्लों के क्रम में परिवर्तन से भिन्न प्रोटीन बनते हैं। ठीक है, तो आप इस तरीके से ये बता के आएंगे कि भाई प्राथमिक संरचना होती क्या है। भाई प्राथमिक संरचना वो होती है जिसमें कि एमिनो अम्लों का एक विशिष्ट और एक निश्चित क्रम होता है। एक निश्चित क्रम में एमिनो अम्ल क्या होते हैं, अरेंज होते हैं, यानी व्यवस्थित होते हैं। और ये कहा जाता है कि प्राथमिक संरचना में अगर किसी भी प्रकार से परिवर्तन आ जाता है, यानी एमिनो अम्लों में किसी भी प्रकार से अगर परिवर्तन आ जाता है तो वहाँ पे भिन्न प्रकार की प्रोटीन का निर्माण होता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप प्रोटीन की प्राथमिक संरचना के बारे में लिख के आएंगे। और आगे देखिए, और देखिए ये प्रोटीन की प्राथमिक संरचना आप बना कर आएंगे। देखिए बच्चों, ये प्रोटीन की प्राथमिक संरचना है और ये मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाई हुई है। भाई ये बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाया हुआ है। भाई होता क्या है प्राथमिक संरचना में, जो एमिनो अम्ल होते हैं वो एक निश्चित क्रम में, एक विशिष्ट क्रम में या निश्चित क्रम में व्यवस्थित रहते हैं। तो देखिए अगर आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए ये जो गोल गोल आपको दिखाए गए हैं ये एमिनो अम्लों को प्रदर्शित कर रहे हैं और एमिनो अम्लों के बीच में होता है पेप्टाइड बंध। देखिए तो ध्यान दीजिए भाई, जो आपके राउंड राउंड करके दिखाए गए हैं ना, ये राउंड राउंड करके जो आपको दिखाए गए हैं ये है एमिनो अम्ल और इनके बीच में देखिए ये बने हुए हैं पेप्टाइड बंध, यानी जो एमिनो अम्ल आपस में जुड़े होते हैं वो पेप्टाइड बंध के द्वारा जुड़े होते हैं। और ध्यान से देखेंगे इस प्राथमिक संरचना को तो देखिए एक सिरे पर तो ये कार्बोक्सिलिक अम्ल समूह उपस्थित होता है और दूसरे सिरे पर ये एमिनो समूह उपस्थित होता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप प्रोटीन की प्राथमिक संरचना को भी बना के आएंगे। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखिए। अब तीसरा देखिए प्रोटीन का विकृतीकरण। तो देखिए बच्चों, प्रोटीन के विकृतीकरण के बारे में लिखेंगे। तो देखिए, जैविक तंत्र में पाई जाने वाली विशिष्ट त्रिविम संरचना तथा जैविक सक्रियता वाले प्रोटीन प्राकृतिक प्रोटीन कहलाते हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले हम ये बताएंगे कि प्राकृतिक प्रोटीन होते क्या हैं, यानी जैविक तंत्र में पाए जाने वाले विशिष्ट त्रिविम संरचना। देखिए ध्यान दीजिएगा भाई, विशिष्ट त्रिविम संरचना तथा जैविक सक्रियता वाले प्रोटीन को हम क्या कहते हैं, प्राकृतिक प्रोटीन कहते हैं। जब प्राकृतिक प्रोटीन के ताप में परिवर्तन, देखिए जब प्राकृतिक प्रोटीन के ताप में परिवर्तन यानी भौतिक या रासायनिक परिवर्तन किया जाता है तो हाइड्रोजन बंधों की व्यवस्था बिगड़ जाती है। देखिए तो ध्यान दीजिएगा, वही जब प्राकृतिक प्रोटीनों के ताप में किसी भी तरीके का परिवर्तन किया जाता है, यानी इससे उसमें भौतिक और रासायनिक परिवर्तन हो जाता है प्रोटीन में, जिससे क्या होता है, इनमें उपस्थित हाइड्रोजन बंधों की व्यवस्था बिगड़ जाती है, जिसके कारण प्रोटीन की गोलिका खुल जाती है, यानी जो हेलिक्स होती है ना, कुंडली, वो खुल जाती है तथा हेलिक्स, देखिए ध्यान दीजिए, तथा हेलिक्स अकुंडलित हो जाती है। इससे प्रोटीन अपनी जैविक सक्रियता को खो देता है। तो देखिए जो ध्यान दीजिएगा भाई, होता क्या है, प्रोटीन के विकृतीकरण में क्या होता है, प्रोटीन अपनी जैविक सक्रियता को खो देता है और जो इसमें कुंडली होती है यानी जो हेलिक्स होता है वो कैसा हो जाता है, अकुंडलित हो जाता है। कहने का मतलब है कि इसमें हाइड्रोजन बंधों की व्यवस्था बिगड़ जाती है। ठीक है, चलिए आगे देखिए, इसे प्रोटीन का विकृतीकरण कहते हैं। तो इस तरीके से आप विकृतीकरण के बारे में लिख के आएंगे। आगे देखिए, उबालने पर अंडे की सफेदी का स्कंदन विकृतीकरण का एक उदाहरण है। तो देखिए बच्चों, अंडे को उबालने पर उसके सफेदी का जो स्कंदन हो जाता है वो विकृतीकरण का ही उदाहरण है। ठीक है, तथा दूध का जमकर दही बनना भी विकृतीकरण है, जो दूध में उपस्थित बैक्टीरिया द्वारा लैक्टिक अम्ल उत्पन्न होने के कारण होता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप प्रोटीन के विकृतीकरण के दो उदाहरण भी देकर आएंगे। ठीक है, तो देखिए बच्चों, आज जो हम लोगों ने अभ्यास प्रश्न सॉल्व करे हैं आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। तो आप देखिए इन प्रश्नों की प्रैक्टिस करिए, ऐसे कैसे ये प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं। और देखिए इसके आगे के जो प्रश्न हैं उनके बारे में हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। ठीक है, धन्यवाद।